गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं आपकी ईवीएस मैम और हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं वो फिफ्थ है Biodiversity मैनेजमेंट और इसका टॉपिक 5.3 थ्रेट्स टू Biodiversity, उसके Causes और उसके Impacts आज हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, हमने पढ़ा हुआ है कि Biodiversity क्या है, Biodiversity हॉटस्पॉट्स क्या हैं और पर्टिकुलरली हमने जम्मू कश्मीर का पढ़ा। तो आज हम पढ़ेंगे कि Biodiversity को क्या थ्रेट है। Biodiversity जो है वो दिन ब दिन डिक्रीज़ हो रही है एट एन अलार्मिंग रेट। ठीक है, क्योंकि हमारी जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं, कुछ अनप्लान्ड डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ जो इंसान की है, उसकी वजह से loss of Biodiversity across the globe हो रहा है। अब कुछ Causes जो हैं इसके वो क्या हैं हम डिस्कस करते हैं, जिससे हमें ये पता चलेगा कि Biodiversity को क्या थ्रेट है और उसके क्या Impacts हैं अगर उसको कोई नुकसान पहुंचता है। ठीक है, तो कुछ का, जो Causes हैं उनको डिस्क्राइब किया गया है, जैसे कि पहला क्या कॉज है, डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटाइट। हैबिटाइट वो जगह होती है जहाँ एक आ, रहता है, ब्रीड करता है, फ्लोरिश करता है, रिप्रोड्यूस करता है, जहाँ उसको बेस्ट एनवायरनमेंट रह, मिलता है, बेस्ट रिसोर्सेज मिलते हैं, जहाँ वो अपना काम अच्छे से अपनी जीवन जी सकता है। अगर डिस्ट्रक्शन इसी हैबिटाइट का होता है, इसकी वजह से क्या हो जाता है, कैसे पहले डिस्ट्रक्शन होता है, जैसे फॉरेस्ट है, बार बार हम फॉरेस्ट को काट रहे हैं, बर्न हो रहा है फॉरेस्ट, ठीक है, वेटलैंड्स जो है उनकी ड्रेनिंग हो रही है, फिलिंग हो रही है, वो भी किसी का हैबिटाइट है, तो वहाँ भी बहुत सारा Biodiversity है, फॉरेस्ट में भी बहुत सारा Biodiversity है। और जो नेचुरल एरियाज़ है उनका कन्वर्शन हो रहा है एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए, लोग फॉरेस्ट को काट रहे हैं और वहाँ कल्टिवेशन शुरू कर रहे हैं। इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए करते हैं नेचुरल एरिया को यूज़, ह्यूमन सेटलमेंट के लिए लोगों का वहाँ घर बनाने बनाए जाते हैं। तो किसी न किसी का हैबिटाइट ख़राब करके लोग अपने कामों के लिए यूज़ करते हैं। माइनिंग एक्टिविटीज़ होती हैं, बिल्डिंग ऑफ रोड्स होता है, और भी बहुत सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसकी वजह से नेचुरल एरिया को है वो कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो वो जो नेचुरल एरिया था वो किसी का हैबिटाइट था, तो किसी का हैबिटाइट यहाँ क्या हुआ, डिस्ट्रक्ट हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया। इसी तरीके से नेचुरल हैबिटाइट एक ऑर्गेनिज्म का चेंज हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिसकी वजह से या तो उस स्पीशी को जो उस हैबिटाइट में रहता है वो मर जाता है या उसको फोर्स किया जाता है कि वो उस एरिया से निकल जाए। डिसरप्शन होती है उस ऑर्गेनिजम्स की, उन स्पीशीज़ जो उस हैबिटेट में रहते हैं, उनकी डिसरप्शन होती है, उनकी इंटरेक्शन की डिसरप्शन होती है, उनका हैबिटेट छीन लिया जाता है। किसी से किसी का घर छीन लेना बहुत बड़ी बात है। हमें अगर कोई हम अपने ही घर से निकाल दे तो कैसा लगेगा? क्या हम जी पाएँगे? हमें फिर से फ्लोरिश होने में कितना टाइम लगेगा? और कभी-कभी हमें ऐसा क्लाइमेट मिलता है हम नहीं जी पाते हैं। तो वैसे ही जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो इतना अपने आप को अडाप्ट नहीं कर पाते हैं और एक्सटेंट हो जाते हैं। इसी तरीके से तो ये एंडेंजर्ड बनते हैं। तो हैबिटेट का डिस्ट्रक्शन जो है उसकी वजह से स्पीशीज़ बहुत हद तक किल हो जाते हैं। ठीक है, सेकंड वन है हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन। हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन जो होती है ये एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें एक लार्ज एरिया जो होता है हैबिटेट का वो रिड्यूस किया जाता है, उसको डिवाइड किया जाता है दो या दो से ज़्यादा फ्रेगमेंट्स में या छोटे-छोटे पीसेस में। वहाँ क्या बना दिया जाता है? रोड, फील्ड, टाउन, डैम, क्योंकि ह्यूमन एक्टिविटीज़ बहुत होनी है, ये सारी चीज़ें उस जगह बना दी जाती हैं और वहाँ पे रह जाते हैं patch work of habitat fragments जो पॉपुलेशन ऑफ स्पीशी को इन पैचेस में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। और वहाँ के जो रिसोर्सेज होते हैं लिमिटेड फुल यूज़ होता है उस रिसोर्सेज का बाय ऑर्गेनिजम्स, क्योंकि जब पूरा एक बहुत बड़ा एरिया था उसको छोटे-छोटे छोटे-छोटे हिस्से किए गए तो जो वहाँ का ऑर्गेनिज्म है वो भी बट गया ना उन हिस्सों में, एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट भी नहीं किए कर पाया। वहाँ पूरे एरिया में जो रिसोर्स था अब वो रिसोर्स भी छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में बट गए, तो उसके पास सारे रिसोर्सेज भी नहीं थे। अब जो पहले थे अब तो वो है ही नहीं, अब तो वो भी बट गए हैं। तो इनके पास लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं। मैमल्स और बर्ड्स, इनको बहुत ज़्यादा लार्ज टेरिटरीज चाहिए होती हैं और कुछ एनिमल्स जो माइग्रेटरी हैबिट होते हैं, जिनको आदत होती है एक सीज़न में वो एक जगह होते हैं, दूसरे सीज़न में वो दूसरी जगह होते हैं, वो इस फ्रेगमेंटेशन की वजह से बहुत इफ़ेक्टेड होते हैं, क्योंकि हैबिटेट उनको आदत थी वो एक सीज़न में जब यहाँ थे दूसरे सीज़न में वो दूसरे वाले एरिया में होते हैं, पर अगर दूसरे एरिया के फ्रेगमेंटेशन हुई, वहाँ के रिसोर्सेज बट गए, तो वो बेचारे कहाँ जाएँगे? उनका जो हाँ जाने का जो पर्पस था वो तो है ही नहीं, तो वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करते हैं। उनको वैसा हैबिटेट वहाँ मिला नहीं क्योंकि उस हैबिटेट के तो टुकड़े हो गए, तो उसकी वजह से पॉपुलेशन जो उस स्पीशी की है वो डिक्लाइन होती गई।
थर्ड वन है introduction of exotic species. Exotic species वो होता है जो किसी और जगह पे आके अपने आप को सेटल डाउन कर लेता है, जो उस जगह का तो होता नहीं है मगर वहाँ पे आके अपने आप को वो सेटल करता है। एग्जोटिक स्पीशी जो है वो इंट्रोड्यूस कर किया जाता है नए एरिया में ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से आ, या बर्ड्स की या रोडेंट्स की। जब एग्जोटिक स्पीशी जो होती है, जब वो किसी नई जगह पे अपने आप को लैंड करती है, वो वहाँ बहुत जगह कभी-कभी फास्ट ब्रीड करती है, क्योंकि जहाँ वो पहले था वहाँ उसको अपने जैसे लोग मिल रहे थे, अपने जैसे स्पीशीज़ थे, उनके साथ उनका कंपटीशन बहुत ज़्यादा था, रिसोर्सेज को लेके, स्पेस को लेके, वहाँ के हैबिटेट को लेके, वहाँ के सेक्सुअल पार्टनर को लेके बहुत ज़्यादा कंपटीशन था। अब जब वो नई जगह जाता है, उसके पास इतना कंपटीशन उसको नहीं होता है, वहाँ उसको रिसोर्सेज भी फुल मिलते हैं, स्पेस भी मिलती है और ब्रीड करने के लिए पार्टनर भी कंफर्टेबली मिलता है। उसकी वजह से वो उस एरिया में अच्छे से कर पाता है अपने आप को फ्लोरिश, अपने आप को ब्रीड कर पाता है, अच्छे से कर पाता है। बट हर कोई नहीं, कोई कोई कर लेता है। उसकी वजह से क्या होता है, जो उस जगह के पहले से जो नेटिव स्पीशीज़ थे, जो वहाँ पहले से प्रेजेंट थे, वो बेचारों के रिसोर्सेज ख़त्म होने लगते हैं, क्योंकि वो तो किसी और ने ले लिया और उसको बहुत खुले तरीके से मिला। तो जो बेचारे नेटिव थे उनको वहाँ पर नुकसान पड़ा। जब एग्जोटिक स्पीशी किसी जगह आती है, किसी नए प्लेस में आती है, तो वो उधर के एनवायरनमेंट को अपने जैसा बनाने के लिए उनका रिसोर्सेज यूज़ करती है और उनके लिए ख़त्म कर देती है चीज़ें। जैसे कहीं पे भी कोई जगह को कोई कब्ज़ा कर लेता है, फिर उधर का कल्चर, उधर का कस्टम्स धीरे धीरे बाहर जैसे होने, बाहर वाला होगा। जैसे अब आप देखेंगे हमारे कल्चर बहुत डिफरेंट था, अब इसमें वेस्टर्न कल्चर मिला तो हमारा भी सोच, हमारे पहनावे, हर चीज़ वेस्टर्न कल्चर की तरफ हो रहे हैं, क्योंकि उनका इंट्रोडक्शन यहाँ हुआ था। इसी तरीके से जो एग्जोटिक स्पीशी किसी भी हैबिटाइट में आते हैं, वो वहाँ के नेटिव स्पीशी को क्या करते हैं, अफेक्ट। फॉर एग्जाम्पल जो कांग्रेस घास है, ये एक ट्रॉपिकल अमेरिकन वीड था, has invaded vacant areas in cities, towns, village in India, leading to removal of local plants. यहाँ के लोकल प्लांट्स, क्योंकि वो इतना कहीं पे भी देखोगे ना, अगर एक जगह एक फसल चढ़ गई वो बहुत फैलती है, जो कांग्रेस घास होती है, नाम सुना होगा आपने, वो वहाँ के लोकल प्लांट्स की जगह भी खा लेती है, उधर के रिसोर्सेज उनके ज़मीन से जो न्यूट्रिएंट्स है वो भी ले लेती है।
वहाँ के एनिमल्स को ख़राब कर देती है, वहाँ का एनवायरनमेंट ख़राब करती है, वो बहुत हैफेजर्टली फैला, फैल जाती है। लाइकवाइज नील प्रीच एक एग्जोटिक प्रेडेटरी फ़िश जब उसको लेक विक्टोरिया में इंट्रोड्यूस किया गया तो उसने वहाँ का एंटायर इकोसिस्टम जो लेक का था, उसको थ्रेट हुआ। उसने वहाँ के सेवरल नेटिव स्पीशीज़ जो छोटी छोटी स्मॉल फ़िश उस लेक में विक्टोरिया में थी, जो साउथ अफ्रीका में है, वहाँ की जो स्मॉल फ़िश जो एंडेमिक थी, उसी पर्टिकुलर रीजन की थी वो, उनको बहुत ज़्यादा खतरा हुआ और उनको ही एलिमिनेट किया गया। तो उन्होंने, उनको ही एलिमिनेट कर दिया। ठीक है? लेटेना अमेरिकन वीड है, उसने क्या किया? फॉरेस्ट लैंड में उसको एक्सोट एज ए एक्जोटिक स्पीशी चली गई बहुत सारे इंडिया के पार्ट्स में और उसने वहाँ के नेटिव ग्रास स्पीशीज़ को वाइप आउट कर दिया एकदम से। तो जब एग्जोटिक स्पीशी किसी भी हैबिटाइट में आती है तो वो सबसे पहला काम क्या करती है? अपने आप को फ्लोरिश, अपने आप के बारे में सोचती है और अपने आप को फैलाती है और वहाँ की नेटिव चीज़ें जो है वो ख़त्म हो जाती है। उसकी वजह से जो नेटिव प्लेस में जो Biodiversity थी बहुत डिफरेंट डिफरेंट, वो एक एग्जोटिक की इंट्रोडक्शन की वजह से ख़त्म हो जाती है। फोर्थ वन है को एग्जिस्टेंशन। को एक्सटेंशन हो गया, एक दूसरे के हम क्या करते हैं, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं हम, चाहे हम लोग भी ले लो, चाहे कोई एनिमल्स ले लो, हम सब एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं। जब आ, हम प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट हैं, एनिमल्स के ऊपर डिपेंडेंट हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के डिपेंडेंट हैं, फूड चेन में हैं, तो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट ही रहते हैं। जब इस इकोसिस्टम में एक भी स्पीशी एक्सटिंक्ट हो गया तो प्लांट या एनिमल स्पीशी वो एक दूसरे के ऊपर एसोसिएटेड होते हैं, वो क्या हो जाते हैं, वो भी एक्सटिंक्ट हो जाते हैं। अगर एक भी स्पीशी हो जाता है उसके साथ दूसरा भी एक्सटेंशन की तरफ चला जाता है। जब एक हॉट फिश स्पीशी जो है वो एक्सटिंक्ट हो गई, उसकी यूनिक असेंबलेज थी एक पैरासाइट के साथ, उसकी वजह से वो भी ख़त्म हो गया। एक और एग्जाम्पल है प्लांट पॉलिनेटर म्यूचुअलिज्म, ठीक है। जब इनमें से एक ख़त्म होगा दूसरा भी खुद ब खुद ख़त्म होगा, क्योंकि एक दूसरे के ऊपर हम डिपेंडेंट होते हैं, इंटरेक्शंस होती है बायोटिक की, लिविंग लिविंग ऑर्गेनिजम्स की नॉन लिविंग के साथ भी होती है। तो जब हम एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं, अगर एक ख़त्म होता है तो दूसरा तो खुद ब खुद होगा, क्योंकि वो उसी के ऊपर डिपेंडेंट है। अगर प्लांट की वैरायटी ख़त्म हुई ना तो पूरा का पूरा इकोसिस्टम ख़त्म, पूरा का पूरा फूड चेन ख़त्म हो जाता है, क्योंकि हर्बीवोर तो उसी प्लांट पे ही डिपेंडेंट है और कार्निवर हर्बीवोर पे डिपेंडेंट है। प्लांट नहीं रहेगा तो हर्बीवोर क्या खाएगा, कुछ भी नहीं, हर्बीवोर बचेगा ही नहीं, मर जाएगा, तो कार्निवर क्या खाएगा, खुद ब खुद वो मर जाएगा। तो एक के एक्सटेंशन की वजह से दूसरा खुद ब खुद ऑटोमेटिकली एक्सटेंड हो जाएगा, ठीक है।
फिफ्थ वन है क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट जो चेंज होता रहता है, उसकी वजह से अर्थ पे बहुत इफ़ेक्ट होता है और इकोसिस्टम पे भी बहुत इफ़ेक्ट होता है। वहाँ का एनवायरनमेंट जो है वो चेंज होगा तो स्पीशीज सर्वाइव कैसे करेगा? धीरे धीरे एक्सटेंशन हो जाएगा। ये भी एक थ्रेट है हमारे Biodiversity के ऊपर। इसके बाद है man wildlife conflict. Human population जो है वो एक्सपेंड होती रहती है और वो क्या करती है, नेचुरल हैबिटाइट्स जो है वो श्रिंक करती है अपने फ़ायदे के लिए। फॉरेस्ट को काटेगी तो फैक्ट्रीज़ बनाएगी, इंडस्ट्रीज़ बनाएगी, रोड, माइनिंग एक्टिविटीज़ करेगी, डैम बनाएगी। तो जितनी ह्यूमन पॉपुलेशन एक्सपेंड हुई वो आगे जाके नेचुरल वाइल्ड लाइफ की तरफ चली जाती है, फॉरेस्ट की तरफ चली जाती है, नेचुरल हैबिटाइट को श्रिंक करने में लगी होती है। People and animal are gradually coming in conflict. क्या होता है जब आ, जो अगर फॉरेस्ट को काटा या वाइल्ड लाइफ को हार्म पहुंचाया, वो कहाँ जाएँगे? उनका हैबिटाइट तो ह्यूमन बींग्स ने अपने फ़ायदे के लिए एक्सप्लॉइट कर लिया, उनके पेड़ पौधे काट लिए, उनकी जो भी फॉरेस्ट में जो भी चीज़ें हैं अपने फ़ायदे के लिए यूज़ किया, या फॉरेस्ट का लैंड एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए यूज़ किया, तो उनकी जगह ख़त्म हो गई, उनका खाना भी लूट लिया, उनकी जगह भी ख़त्म कर दी, स्पेस ख़त्म कर ली। उसकी वजह से वो बेचारे कहाँ जाएँगे? वो हमारी तरफ आते हैं, वो फिर रेजिडेंशियल एरिया की तरफ आते हैं। जैसे कि आप देखते हो कश्मीर में कितने सारे ऐसे इश्यूज़ हुए कि लेपर्ड आ गया, बियर आ गया, वो रेजिडेंशियल एरिया में बच्चों को उठा उठा के ले जाते हैं। क्यों होता है? क्योंकि उनका अपना हैबिटेट ख़त्म हो गया, वो फिर हमारी तरफ आते हैं। तो इसकी वजह से मैन और वाइल्ड लाइफ का कॉन्फ्लिक्ट होता है, एक झगड़ा बनता है स्पेस के लिए, फूड के लिए। ये सबसे बड़ा थ्रेट है आजकल की बहुत सारी स्पीशी एक आ, अपने आप को सर्वाइव करने के लिए different parts of the world में ये वाला खतरा सबसे बड़ा है, क्योंकि अगर वाइल्ड एनिमल्स हमारी तरफ आए तो हम तो कुछ कर भी नहीं पाएँगे, ठीक है। और एक it's also an important threat तो लोकल ह्यूमन पॉपुलेशन के लिए है ये। इम्पैक्ट इसका बहुत बड़ा है। लोग अपने क्रॉप्स भी गंवा सकते हैं, क्योंकि जानवर लोग आएँगे तो हमारी जिस फॉरेस्ट को हमने काट के एग्रीकल्चर बनाया वो जगह तो उन्हीं की थी, वो तो आएँगे ही हमारे उस फील्ड में, वो तो ख़राब करेंगे ही हमारी फसलें, हमारी प्रॉपर्टीज़, हमारी ज़िंदगियाँ। जो आपने सुना भी है कि कितने केसेस कश्मीर में हुए कि लेपर्ड ने मार दिया, क्योंकि उनका हैबिटेट तो डिस्ट्रक्ट हो गया, तो वो तो हमारे हमारे पास आएँगे ही, हमारे से खाना भी लेंगे, जगहें भी लेंगे। उन बेचारों की क्या गलती है, हमने उनसे छीन लिया ना। तो मैन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट बढ़ जाएगा इसकी वजह से। एनिमल जो है, जो उस चक्कर में हम क्या करते हैं, जब एनिमल हमारे लिए थ्रेट बनेगा हम उसको मारने की कोशिश करते हैं, चाहे वो फिर एंडेंजर्ड है, थ्रेटनड था या वर्नेबल है, हम उसको मार देंगे, ठीक है ना। तो हम रिवेंज करते हैं।
इस तरीके से फ्यूचर कॉन्फ्लिक्ट ना हो तो ऐसी चीज़ें करनी नहीं चाहिए। तो मैन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट की वजह से भी Biodiversity जो है इसका थ्रेट है इसको, क्योंकि इंसान अपने ऊपर खतरा लेगा नहीं, वो तो Biodiversity को ही नुकसान पहुंचाता है। Pollution, air pollution, acid rain, ये भी डिस्ट्रॉय करती है फॉरेस्ट को। वाटर पोल्यूशन फिशेस को किल करती है, बहुत सारा एक्वेटिक प्लांट्स और एनिमल्स को। टॉक्सिक और हैजार्डस सब्सटेंस जो हमारी इंडस्ट्रीज़, फैक्ट्रीज़ या हमारे घरों से निकलती है, वो अपना रास्ता तो पानी में ही ढूंढती है, वो तो लास्ट में डिस्पोज ऑफ पानी में ही जाती है। पानी में एक्वेटिक लाइफ होती है, उसको नुकसान पहुँचता है। और हम हम जो ऑयल स्पिल्स होते हैं, जो हमारी बहुत सारी शिप्स में से लीक हो जाता है, वो पानी में पड़ता है, समुद्रों में पड़ता है, वहाँ पे किल कर देता है वो कोस्टल बर्ड्स, प्लांट्स और भी बहुत सारे मैरीन एनिमल्स। तो जो पोल्यूशन हमने क्रिएट किया वो बाद में हम तक ही वापस पहुँचता है और Biodiversity को भी खतरा करता है। And last one is eighth, population growth and poverty. लगभग सिक्स बिलियन पीपल इस अर्थ पे हैं और वो नेचुरल रिसोर्सेज यूज़ करते हैं, चाहे उनको खाना खाना है, वाटर है, मेडिसिन है, क्लोथ्स हैं, शेल्टर है या फ्यूल है, वो सारा यूज़ करता है, वो सब नेचर से लेता है, मगर वो एक्सेस यूज़ करने लगा, कमर्शलाइजेशन हुई उसने, उसकी वजह से क्या हुआ, ओवर एक्सप्लॉयटेशन होती है हर चीज़ की। हम फॉरेस्ट को काटते जाते रहते हैं, हम माइनिंग एक्टिविटीज़ हैफाजर्डली कर रहे हैं, उसकी वजह से Biodiversity को बहुत नुकसान पहुँचता है। कि फॉरेस्ट को काटना, पेड़ों को काटना, वहाँ के जंगली जानवरों को उनका हैबिटेट ख़त्म होना, मतलब वो बेचारे सर्वाइव कहाँ करेंगे, वो भी ख़त्म हो जाएँगे। तो पॉपुलेशन का ग्रोथ गरीबी की तरफ भी जाएगा और हमारे हैबिटेट, हमारे Biodiversity को ख़त्म कर देगा। इसके बाद है इम्पैक्ट क्या है, अगर लॉस ऑफ Biodiversity हो जाता है तो उसका इम्पैक्ट हमारे ऊपर क्या पड़ता है वो हम अब डिस्कस करते हैं। पहला इम्पैक्ट है कि इकोलॉजिकल इम्बैलेंस। जब कोई भी स्पीशी फूड चेन में डिसअपियर हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली हमारा नेचुरल बैलेंस जो नेचर का था वो डिस्टर्ब हो गया। आप फूड चेन ले लीजिए, ग्रास है, फिर उसको हर्बीवोर खा रहा है, उसको कार्निवोर खा रहा है, और उनमें से एक भी अगर हटा दिया गया, ग्रास ही हटा दिया गया, तो हर्बीवोर क्या खाएगा, मर जाएगा बेचारा। तो फिर वो मर गया तो कार्निवोर क्या खाएगा, वो भी बेचारा मर गया। इनमें से एक भी अगर ख़त्म हो जाता है तो इकोलॉजिकल इम्बैलेंस होता है।
दूसरा है जेनेटिक इरोजन। जब कोई स्पीशी लॉस हो गया, Biodiversity में कोई स्पीशी लॉस हो गया, तो उसका जीन भी लॉस हो गया, ठीक है। उसकी वजह से वो जो स्पीशी का जो जीन था वो ख़त्म हो गया, हमें पता ही नहीं चलेगा ये कौन सा स्पीशी था, जेनेटिक इरोजन हो जाता है, ठीक है। Third one, disruption in biogeochemical cycle. Biodiversity जो है ये मेंटेन करती है बायोजियोकेमिकल साइकिल्स, जो नाइट्रोजन साइकिल हो, कार्बन साइकिल हो, फॉस्फोरस साइकिल हो, या हमारा सल्फर साइकिल हो, कार्बन साइकिल हो, ये बहुत ही एसेंशियल है न्यूट्रिएंट साइकिलिंग करने में। मगर अगर यही लॉस होगी Biodiversity तो ये न्यूट्रिएंट न्यूट्रिएंट को साइकिलिंग करने कौन करेगा? उसकी वजह से क्या हो जाएगा, हमारा जो लॉस ऑफ Biodiversity हो जाता है, जिसकी वजह से बायोजियोकेमिकल साइकिल में डिस्टर्बेंस होती है। क्योंकि हर चीज़ का होना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। पेड़ पौधे हैं वही जाके फिर हमारी ज़मीन में भी मिल जाते हैं, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हैं, या जो हमारे डिकम्पोजर्स होते हैं वो एडप्ट करवाते हैं किसी न किसी तरीके से। पर अगर इसी Biodiversity को नुकसान पहुंचाया गया तो ये हमारे बायोजियोकेमिकल साइकिल्स को नुकसान पहुंचाता है। फोर्थ है loss of aesthetic value. Green plants या बहुत सारे वैरायटी ऑफ एनिमल्स, ये आप देखेंगे ना, ये बायोस्फीयर में जब होते हैं या पूरे वर्ल्ड में, तो ये एक अच्छा सा फील देते हैं। एक आ, अगर ये लोग हुए ही नहीं Biodiversity में, ना ग्रीन फॉरेस्ट हुआ, बहुत सारे एनिमल्स नहीं हुए, तो Biodiversity में बचा क्या? कुछ भी नहीं। विदाउट बायो this Biodiversity कुछ भी नहीं है, एक डल प्लेस है। आप बंजर ज़मीन देख लो, क्या आपको अच्छा लगेगा एक बंजर ज़मीन में कहीं घूमना फिरना? कुछ मज़ा नहीं आता बंजर ज़मीन में ज़िंदगी गुजारना, क्योंकि वहाँ कुछ है ही नहीं। आप हरियाली में जाओ, आपको कितना अच्छा व्यू पॉइंट मिलता है, बहुत अच्छा लगता है, आपको लगता है फ्रेश हवा आ रही है, क्योंकि ऑक्सीजन बहुत अच्छा फ्रेश मिलता है, अच्छा लगता है हमें। देखो हम सांस ले पा रहे हैं, हमें अच्छा लगता है। थोड़ी टाइम के लिए अगर सांस बंद होगी ना, हमें पता चलेगा ज़िंदगी का वैल्यू क्या है। इसीलिए जब हम अच्छे हरियाली पहाड़ों पे जाते हैं, हमें बहुत अच्छा इसलिए लगता है, बहुत फ्रेश इसलिए फील करते हैं क्योंकि प्योर ऑक्सीजन हमें वहाँ मिलता है, कोई भी वहाँ पोल्यूशन नहीं होता है, माइंड फ्रेश होता है। तो बट अगर ये Biodiversity नहीं होगी तो वो जगह एक डल प्लेस हो जाएगी, वहाँ जीने का कोई मज़ा नहीं आएगा। फिफ्थ वन है सॉइल इरोजन। जब Biodiversity नहीं रहेगी, पेड़ पौधे नहीं रहेंगे, इस सॉइल को बाइंड कौन करेगा, सॉइल को पकड़ के कौन रखेगा? क्योंकि रूट्स जो होते हैं प्लांट्स के, वो सॉइल को पकड़ के रखते हैं, वो उसको इरोड नहीं होने देते हैं। उसकी वजह से क्या होते हैं, अगर Biodiversity लूज हो गई, chances of soil erosion increase होता है, लैंडस्लाइड्स होते हैं स्लोप्स पे, जिसकी वजह से फर्टिलिटी जो है सॉइल की धीरे धीरे लॉस हो जाती है।
और सिक्स वन है क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज क्या है कि जब Biodiversity लॉस हो गई तो जैसे अगर फॉरेस्ट ख़त्म हो गए या हमने उनको डिस्ट्रॉय कर दिया अपनी एक्टिविटीज़ की वजह से, तो उसकी वजह से फॉरेस्ट जो है सबसे बड़ा सिंक है ऑक्सीजन का, तो वो ऑक्सी ये सबसे बड़ा सिंक है कार्बन डाइऑक्साइड का, और ऑक्सीजन का प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा कराता है। पर जब वही नहीं रहेगा तो पूरा कार्बन डाइऑक्साइड फैला रहेगा, तो क्लाइमेट में ज़्यादा हीट हो जाएगी, ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगी। रेनफॉल का भी रीज़न है, रेनफॉल हो गई बट हो गई नहीं जब फॉरेस्ट नहीं होगा, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा ये इफ़ेक्ट होगा, कभी स्लो तो कभी ज़्यादा तो कभी कम, कभी ज़्यादा बारिश हुई तो वो भी हार्मफुल है, बहुत गर्मी हो जाएगी, उस वजह से क्लाइमेट उस रीजन का बहुत अफेक्टेड रहता है। सर्वाइवल वैल्यू, सेवेंथ वन है सर्वाइवल वैल्यू। लॉस ऑफ किसी भी स्पीशी का, उसकी वजह से दूसरे स्पीशी का सर्वाइवल जो है वो थ्रेट में आ जाता है। हर कोई ऑर्गेनिज्म जो इस अर्थ पे है, इस बायोस्फीयर में है, वो एक दूसरे से लिंक्ड है थ्रू फूड चेन। बट अगर एक नुकसान में आ गया, दूसरे का उसके ऊपर इफ़ेक्ट आ गए ही, दूसरा कैसे सर्वाइव करेगा? जैसे मैंने पहले ही बोला, एक ऑर्गेनिज्म है वो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। प्रोड्यूसर जो है उसको आ, खाने वाला तो हर्बीवर है, बट अगर प्रोड्यूसर नहीं रहा हर्बीवर क्या खाएगा? हर्बीवर भी नहीं बच पाएगा। हर्बीवर नहीं रहा तो कार्निवर क्या खाएगा? तो फूड चेन में एक भी ट्रॉपिक लेवल का डिस्ट्रप्शन होना, डिस्ट्रक्शन होना, वो नुकसान पहुंचाता है दूसरे को, तो सर्वाइवल वैल्यू ख़त्म होने लगता है, कोई भी ऑर्गेनिज्म रह नहीं पाता है।